Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rajasthan की जो सिंचाई परियोजना है उनके बारे में वस्तुनिष्ठ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखना, साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। आज का जो पहला क्वेश्चन है, Rajasthan नदी बेसिन व जल संसाधन योजना विधेयक 2015 विधानसभा में कब पारित किया गया था? तो ये विधानसभा के अंदर जल संशोधन योजना से संबंधित जो विधेयक था ये 2015 के अंदर 8 अप्रैल 2015 को पारित किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, रेवा पेयजल परियोजना का लोकार्पण कब किया गया था? रेवा पेयजल परियोजना है, इसका लोकार्पण 23 दिसंबर 2014 को किया गया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से Rajasthan का कौन सा क्षेत्र इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित है? तो इंदिरा गांधी नहर से लाभान्वित जो क्षेत्र है वो है उत्तरी पश्चिमी। सी ऑप्शन सही होगा। हनुमानगढ़, गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर का क्षेत्र। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर से निकलने वाली शाखाओं के संबंध में गलत युग्म कौन सा है? तो बरसलपुर गंगानगर ये गलत है। शहीद बीरबल जैसलमेर, सागरमल गोपा जैसलमेर, चारणवाला बीकानेर जैसलमेर। तो डी ऑप्शन इसका गलत है, बाकी सही है। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र विकास कार्यक्रम किसकी सहायता से चलाया जा रहा है? तो ये विश्व बैंक की सहायता से चलाया जा रहा है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र विकास कार्यक्रम विश्व बैंक के द्वारा। विलास सिंचाई परियोजना किस जिले की है? तो विलास सिंचाई परियोजना बारह जिले की है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। जसवंत सागर, हेमा हेमावास बांध, जवाई बांध, सरदार समंद बांध किस नदी बेसिन में आते हैं? तो ये सभी लूनी बेसिन में आते हैं। बी ऑप्शन इसका सही होगा। सावन भादो परियोजना का संबंध किस नदी से है? तो सावन भादो परियोजना का संबंध आहू नदी से है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। चंबल परियोजना के किस बांध से केवल सिंचाई हेतु पानी दिया जाता है? तो कोटा बैराज से। बी ऑप्शन इसका सही होगा। चंबल परियोजना से राज्य को कितने मेगावाट विद्युत प्राप्त होती है? तो चंबल परियोजना से एक सौ तिरानवे मेगावाट विद्युत प्राप्त होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड व Rajasthan सरकार की साझेदारी की निर्मित परियोजना कौन सी है? तो वह है मानसी बाकल परियोजना। डी ऑप्शन इसका सही होगा। राज्यों की धनाभाव के कारण अधूरी अधूरी पड़ी सिंचाई परियोजनाओं को शीघ्र पूरा करने के उद्देश्य से केंद्र सरकार द्वारा सहायता प्रदान करने का कार्यक्रम कौन सा है? तो त्वरित सिंचाई ला, लाभ कार्यक्रम है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। बिसलपुर परियोजना कौन सी है? तो एक पेयजल व सिंचाई परियोजना है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जोधपुर की पेयजल व्यवस्था को सुधारने के लिए एजेंस फ्रेंसेज A D A F D की ए एफ डी ने ऋण स्वीकृत लिया है। इस संस्था का संबंध किस देश से है? तो ये संस्था फ्रांस देश से संबंधित है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। चंदन नलकूप जिसे थार का घड़ा भी कहा जाता है किस जिले में है थार का घड़ा? तो जैसलमेर जिले में है चंदन नलकूप। सी ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग्म असंगत है? तो मनोहर थाना झालावाड़, सुकड़ी, सेलवाड़, सिरोही और गुड्डा परियोजना बूंदी में है, लेकिन चाकण जो है वो भरतपुर में नहीं है। सी ऑप्शन इसका असंगत है, सो सही आंसर है। विभिन्न वित्तीय संस्थाओं से पेयजल और मल निकासी परियोजना हेतु ऋण प्राप्त करने की दृष्टि से Rajasthan जल प्रदाय एवं मल निकासी निकाय की स्थापना कब की गई थी? तो 22 अगस्त उन्नीस सौ अट्ठासी को की गई थी। ए ऑप्शन इसका सही होगा। पानी का ठहराव अधिकाधिक करने हेतु संकन पौंड पौंड योजना है वो कौन से जिले में प्रारंभ की गई है? तो यह डूंगरपुर जिले में प्रारंभ की गई है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। फोर वाटर कॉन्सेप्ट से संबंधित बेसिन कौन सी है? तो वो है माही बेसिन, चंबल बेसिन और पश्चिमी बेसिन। डी ऑप्शन इसका सही होगा, उपरोक्त सभी। निम्न में से कौन सा चंबल परियोजना का अंग नहीं है? तो रिहंद बांध, ए ऑप्शन इसका सही है, जो चंबल परियोजना से संबंधित नहीं है। सिद्धमुख नोहर सिंचाई परियोजना हेतु आर्थिक सहायता प्राप्त हुई है तो यूरोपियन आर्थिक समुदाय से प्राप्त हुई है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में सर्वाधिक कमांड एरिया वाले जिले कौन से हैं? तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना में सर्वाधिक कमांड एरिया वाले जो जिले हैं वो जैसलमेर और बीकानेर। सी ऑप्शन इसका सही होगा। सरदार सरोवर परियोजना किन राज्यों से संबंधित है? तो ये Rajasthan, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र राज्यों से संबंधित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में आदिवासी कृषकों के लिए कौन सी नदी घाटी परियोजना अत्यधिक लाभदायक है? तो जाखम परियोजना। सी ऑप्शन इसका सही होगा, जो आदिवासियों के लिए अत्यधिक लाभदायक है। पोंग बांध कौन सी नदी पर बनाया गया है? तो ये ब्यास नदी पर बनाया गया है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। सांचौर लिफ्ट नहर, भादरेड़ा लिफ्ट नहर पर परोरिया लिफ्ट नहर किस परियोजना का एक हिस्सा है? तो ये नर्मदा नहर परियोजना का हिस्सा है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अजमेर जिले की जीवन रेखा किसे माना जाता है? तो अजमेर जिले की जीवन रेखा है वो है बीसलपुर बांध। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना किन दो नदियों के संगम पर स्थित हरिके बांध से निकलती है? तो ये व्यास और सतलज नदी के संगम से निकलता है हरिके बांध। बी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना भी सतलज और व्यास नदी के संगम से निकलती है। इंदिरा गांधी नहर की प्रथम शाखा रावतसर शाखा के अलावा से सभी शाखाएं नहर के दाईं तरफ ही निकाली गई हैं। बाईं तरफ शाखाएं नहीं निकालने जाने का प्रमुख कारण क्या है? तो नहर बाएं भाग के धरातल का नहर के जल स्तर से अपेक्षाकृत ऊंचा है, इसलिए इसलिए इस इंदिरा गांधी नहर के अंतर है वो दाईं तरफ ही निकाली गई है, बाईं तरफ नहीं निकाली गई है। अलग अलग शाखाएं। डी ऑप्शन इसका सही होगा। निम्नलिखित में से कौन सी एक Rajasthan में वर्षा जल संग्रहण की परंपरागत विधि है? तो वो है टांका। डी ऑप्शन इसका सही होगा। कुंड भी बोला जाता है। Rajasthan में किस वर्ष में एकीकृत जल ग्रहण विकास कार्यक्रम आरंभ किया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। माही बजाज सागर परियोजना की विद्युत उत्पादन क्षमता कितनी है? माही बजाज सागर परियोजना, इसकी विद्युत उत्पादन क्षमता 140 मेगावाट है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है, परियोजना है और जिले दिए गए हैं। देखिए नारायण सागर परियोजना है वो भीलवाड़ा में है, सुकड़ी सेलवाड़ा सिरोही में है, सुरवाल है सवाई माधोपुर में और गोपालपुरा है कोटा में। तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। निम्नलिखित सिंचाई परियोजना को सम्मिलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए उत्तर का चयन करना है। एक तरफ परियोजना है, दूसरी तरफ जिले दिए गए हैं। बांकली बांध है वो जालोर जिले में है। उसके बाद में सोम कमला अंबा की बात करें तो ये है डूंगरपुर में, मोरेल बांध सवाई माधोपुर में है और जाखम बांध प्रतापगढ़ में है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी Rajasthan में इंदिरा गांधी नहर परियोजना से सर्वप्रथम जल प्रभावित प्रवाहित है वो कब किया गया था? तो 11 अक्टूबर 1961 को किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, Rajasthan के एक तरफ एक कथन है ए और एक कारण है बी। Rajasthan के पश्चिमी मरुस्थलीय जिलों में आजकल भरपूर खाद्यान्न फसलें उत्पन्न होती हैं, तो यह है कथन। उसके बाद में कारण है इंदिरा गांधी नहर से जैसलमेर बाड़मेर जिलों में सिंचाई सुविधाएं प्रदान की गई है। तो इसका देखिए कथन सही और कारण भी सही है, दोनों सही है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। भाखड़ा नांगल परियोजना कब आरंभ की गई थी? तो यह प्रथम योजना से पहले आरंभ की गई थी। बी ऑप्शन इसका सही होगा। वर्तमान में देश में देश के कुल उपलब्ध सतही जल संसाधनों का कितना प्रतिशत Rajasthan में है? तो एक पॉइंट सोलह परसेंट है Rajasthan के अंतर्गत। डी ऑप्शन इसका सही होगा। भिखाबाई सागवाड़ा नहर से लाभान्वित जिला कौन सा है? तो डूंगरपुर जिला है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। गंग नहर से सर्वाधिक सिंचाई किस जिले में होती है? तो गंग नहर से सर्वाधिक सिंचाई गंगानगर जिले में होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, असंगत को हमें पहचाना है, परियोजना लाभान्वित जिले दिए गए हैं। पार्वती बांध धौलपुर में, पश्चिमी बनास बांध सिरोही में, मोरा सागर बांध सवाई माधोपुर में और टोरडी बांध है ये भीलवाड़ा में नहीं है, ये गलत है। डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। भाखड़ा नांगल परियोजना में Rajasthan का हिस्सा कितना प्रतिशत है? तो पंद्रह पॉइंट बाईस परसेंट भाखड़ा नांगल परियोजना में Rajasthan का हिस्सा है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। राजीव गांधी जल विकास संरक्षण मिशन को कब पुनर्गठित किया गया था? तो उन्नीस जनवरी 2010 को पुनर्गठित किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। राजीव गांधी जलोत्थान नहर लेफ्ट कैनल योजना से किस शहर को पेयजल उपलब्ध होता है? तो जोधपुर जिले को पेयजल उपलब्ध होता है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। भुंगरू पद्धति किससे संबंधित है? तो भुंगरू पद्धति पानी को संग्रहित करने से संबंधित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। जयसमंद झील उदयपुर जो कि मानव निर्मित ताजे मीठे पानी की दूसरी सबसे बड़ी झील है, किस नदी पर बनाई गई है? तो ये गोमती नदी पर बनाई गई है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। राज्य के कुल सिंचित क्षेत्रफल के आधार पर न्यूनतम सिंचित क्षेत्र किस जिले में है? तो यह है राजसमंद जिले में। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर की लिफ्ट नहरें लाभान्वित जिलों का निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो जयनारायण व्यास अलवर भरतपुर वाला डी ऑप्शन इसका सही नहीं है। बाकी चौधरी जो कुंभाराम हनुमानगढ़ चूरू, बीकानेर और झुंझुनू है। पन्नालाल बारूपाल बीकानेर और नागौर नागौर है, गुरु जामेश्वर है, वो जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर है। तीनों से ये डी ऑप्शन इसका गलत है। इंदिरा गांधी नहर की लिफ्ट नहरों में सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो वह है कंवर सेन लिफ्ट नहर, जो बीकानेर में है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, माही परियोजना से Rajasthan Rajasthan के कितने जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध होती है? तो माही परियोजना से दो जिलों को सिंचाई उपलब्ध की जाती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। कौन सी परियोजना Rajasthan, मध्य प्रदेश, गुजरात व महाराष्ट्र की संयुक्त परियोजना है? तो वो है सरदार सरोवर परियोजना। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई कितनी है? तो इंदिरा गांधी नहर की कुल लंबाई छह सौ उनचास किलोमीटर है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। देश की कुल सिंचित क्षेत्र का कितने प्रतिशत Rajasthan में है? तो 9.2 परसेंट Rajasthan में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है वो है national aquifer mapping and management programme को कहाँ कहाँ प्रारंभ किया गया था? तो ये नागपुर, महाराष्ट्र, पटना, बिहार और तुमकुर, कर्नाटक, कुरलूर, तम, तमिलनाडु, दौसा, अजमेर, Rajasthan में प्रारंभ किया गया था। उपरोक्त सही इसका सही आंसर होगा। एकीकृत जल ग्रहण प्रबंधन परियोजना के अंतर्गत केंद्र व राज्य सरकार का वित्तीय भागीदारी अनुपात कितना है? तो नब्बे और दस अनुपात है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। बीकानेर नहर किस नहर परियोजना का पूर्व नाम है? तो वो है गंग नहर का। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर कहाँ तक है? तो इंदिरा गांधी नहर का अंतिम छोर मोहनगढ़ जैसलमेर तक है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, चंबल नदी सिंचाई परियोजना किन राज्यों की है? तो चंबल जो नदी सिंचाई परियोजना है Rajasthan मध्य प्रदेश की है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। 12 सितंबर 2003 को इंदिरा गांधी नहर परियोजना की छह लिफ्टेड नहरों का नामकरण महापुरुषों के नामों पर करने की घोषणा की गई थी। निम्न में से किस योजना का परिवर्तित नाम चौधरी कुमाराम योजना पर है? तो वह है सावा योजना। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन, प्रदेश के भूजल विभाग ने गिरते जल स्तर के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए किसके सहयोग से भूजल सूचना प्रणाली विकसित की गई थी? तो यूरोपियन यूनियन के द्वारा भूजल सूचना प्रणाली विकसित की गई थी। बी ऑप्शन इसका सही होगा। निम्न में से कौन सा नहर बिसलपुर परियोजना से लाभान्वित नहीं है? तो डेगाना। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित परियोजना व उनके संबंधित जिलों का नाम का कौन सा युग्म गलत है? तो ओरई परियोजना है वो नागौर में नहीं है, पार्वती परियोजना धौलपुर में है, जवाई बांध पाली में और जाखम परियोजना प्रतापगढ़ में है। अगला जो क्वेश्चन है, Rajasthan में नहरों द्वारा सिंचाई कितने परसेंट होती है? तो Rajasthan में नहरों द्वारा सिंचाई है वो 27 से 30 परसेंट तक होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नदियों को आपस में जोड़ने के लिए राज्य सरकार ने किस नदी को बनास नदी से जोड़ने का निर्णय लिया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ब्राह्मणी नदी। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला एक तरफ परियोजना है, दूसरी तरफ संबंधित राज्य दिए गए हैं। भाखड़ा नांगल परियोजना है वो किस राज्य में है? तो वो है पंजाब, हरियाणा और Rajasthan में। उसके बाद में बात करें चंबल परियोजना की, तो चंबल परियोजना Rajasthan और मध्य प्रदेश के साथ है, पचास अनुपात पचास में।
व्यास परियोजना की बात करें तो व्यास परियोजना है दोस्तों पंजाब, हरियाणा और Rajasthan में। माही बजाज सागर परियोजना Rajasthan और गुजरात के मध्य है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, उदयपुर से संबंधित बांध कौन सा है? तो उदयपुर से संबंधित ये सभी बांध है, मानसीवाकल, गोराना बांध, अकोदड़ा बांध और कसोटिया बांध, तीनों हैं। तो उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन है, पिचियाक बांध कहाँ पर स्थित है? तो पिचियाक जोधपुर में है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। चुनने से बनी इस नहर की कुल लंबाई एक सौ उनतीस किलोमीटर है, जो 112 किलोमीटर पंजाब में और 17 किलोमीटर Rajasthan में शिवपुर श्री गंगानगर तक है। ये पहला कथन है। दो नंबर कथन है, इस नहर के द्वारा सतलज नदी का पानी Rajasthan में लाने हेतु सतलज नदी घाटी परियोजना पर समझौता हुआ था। तो ये जो कथन है वो देखिए गंग नहर परियोजना के लिए है, जो गंग, गंगानगर में 17 किलोमीटर तक है। यह चुनने से बनी हुई नहर है, एक सौ उनतीस किलोमीटर लंबी टोटल लंबाई है, 112 पंजाब में है। तो इसका सी ऑप्शन सही होगा, गंग नहर परियोजना। अगला क्वेश्चन है, कथन Rajasthan में नहर सिंचाई क्षेत्र में कृषि उत्पादन में उल्लेखनीय सफलता मिली है, कारण है नहर सिंचाई का सबसे सस्ता एवं सुरक्षित स्रोत है। तो इसके आंसर की बात करें तो कथन सही है, परंतु कारण है वो गलत है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला, एक तरफ परियोजना है दूसरी तरफ जिले दिए गए हैं। छापी परियोजना है वो किस जिले में है? तो छापी परियोजना झालावाड़ जिले में है। सोम कमला अंबा की बात करें तो ये डूंगरपुर में है। फिर श्रावण भादो की बात करें तो श्रावण भादो हो जाएगा कोटा में और सोम कागदर हो जाएगा उदयपुर में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बांध का पानी निम्न में से किस नदी किसे नहीं मिलता है? भाखड़ा नांगल जो बांध है उसका पानी किस राज्य को नहीं मिलता है? तो Rajasthan, हरियाणा और पंजाब को मिलता है, लेकिन दिल्ली को नहीं मिलता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर के योजनाकार जिन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था वह कौन है? तो वह कंवर सेन। सी ऑप्शन इसका सही होगा। जिस जो इंदिरा गांधी नहर योजना है उसके इंजीनियरिंग थे कंवर सेन। अगला जो क्वेश्चन है, माही नदी पर कड़ाना बांध निर्मित किया गया है तो वो गुजरात में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। मारवाड़ का अमृत सरोवर कौन सा है? तो मारवाड़ का अमृत सरोवर है जवाई बांध। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, माही परियोजना की समस्त विद्युत प्राप्त होती है तो केवल Rajasthan को। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में सबसे अधिक सिंचाई किन जिलों में होती है? तो सबसे अधिक सिंचाई है वो श्री गंगानगर हनुमानगढ़ जिलों में होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला सूची फर्स्ट में परियोजना है और सूची सेकंड में अवस्थिति है। जो चोली परियोजना है वो है दोस्तों झालावाड़ में, जयसमंद उदयपुर में और उसके बाद में बात करें खोकुंडा परियोजना की भीलवाड़ा, नारायण सागर परियोजना अजमेर में। ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आईजीएनपी क्षेत्र में उत्पन्न सेम की समस्या का उपचार कैसे संभव है? तो सेम की समस्या नहर की मरम्मत और लाइनिंग कराना है।
बूंद बूंद सिंचाई, फवारा सिंचाई पद्धति का प्रयोग करना, नहर के दोनों ओर वृक्ष उनके बीच सेवन घास लगाया जाना, उपरोक्त सभी जो कथन है, जो उपचार है, वो सभी संभव है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। राजीव गांधी सिद्ध मुख नहर परियोजना किससे संबंधित है? तो ये वृहद है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष Rajasthan नहर का नाम परिवर्तित कर इंदिरा गांधी नहर परियोजना बनाया गया था? तो उन्नीस सौ चौरासी में नाम चेंज किया था Rajasthan नहर का इंदिरा गांधी नहर परियोजना आईजीएनपी। अगला क्वेश्चन है, गंग नहर कहाँ से निकाली गई है? तो गंग नहर है वो सतलज नदी पर, सतलज नदी पर फिरोजपुर से निकाली गई है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, असंगत को हमें पहचानना है, एक तरफ बांध है उनकी स्थापना दिया गया है। तो राणा प्रताप सागर की स्थापना उन्नीस सौ बहत्तर में, ये गलत है। जवाहर सागर उन्नीस सौ बहत्तर में और कोटा बैराज की उन्नीस सौ साठ में, गांधी सागर बांध की उन्नीस सौ उनसठ में। तो ए ऑप्शन इसका गलत है। क्वेश्चन है सुमेलित करने वाला, एक तरफ वृहद परियोजना है, दूसरी तरफ जिले दिए गए हैं। सिद्धमुख परियोजना की बात करें तो सिद्धमुख परियोजना है वो हनुमानगढ़ जिले में है। उसके बाद में हम बात करें नर्मदा परियोजना की, तो नर्मदा जो परियोजना है वो जालोर जिले में है। उसके बाद में ओलवा परियोजना की बात करें तो ओलवा परियोजना भरतपुर में है और जाखम परियोजना प्रतापगढ़ जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही मिलान बताता है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। आईजीएनपी की लिफ्ट नहरों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असंगत है? पूर्व नाम दिया गया है, परिवर्तित नाम दिया गया है। गजनेर का परिवर्तित नाम है वो पन्नालाल बारूपाल किया गया। भेरूदान छलानी का नाम वीर तेजाजी किया गया। कोलायत डॉक्टर करणी सिंह नाम चेंज किया गया था। फलोदी जो लिफ्ट नहर है उसका नाम जय नारायण लिफ्ट नहर नहीं किया गया था। डी ऑप्शन इसका गलत है, असंगत है, सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, चौधरी कुंभाराम नहर द्वारा लाभान्वित जिला युग्म कौन सा है? चौधरी कुंभाराम नहर लाभान्वित जो जिले हैं हनुमानगढ़, झुंझुनू, चूरू, बीकानेर। ए ऑप्शन इसका सही होगा। बनास नदी पर कौन सा बांध बनाया गया है? बीसलपुर बांध है वो बनास नदी पर बनाया गया है। पीपलदा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? पीपलदा लिफ्ट सिंचाई परियोजना का संबंध सवाईमाधोपुर जिले से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी लिफ्ट सिंचाई परियोजना Rajasthan के किस जिले में है? सवाई माधोपुर जिले के अंतर्गत इंदिरा गांधी लिफ्ट सिंचाई योजना है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। मानसी वाकल परियोजना मुख्य उद्देश्य क्या है? मानसी वाकल परियोजना का मुख्य उद्देश्य उदयपुर शहर को पेयजल उपलब्ध कराना है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। भाखड़ा बांध को पुनरुत्थित भारत का नवीन मंदिर व एक चमत्कारी विराट वस्तु की संज्ञा किसने दी थी? जवाहरलाल नेहरू ने दी थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में रेल नीर प्लांट की स्थापना से संबंधित कौन सा स्थान है? तो वो है सांभर, जयपुर का स्थान। ए ऑप्शन इसका सही होगा।
इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र में भूमि की क्षारीयता को दूर करने का उपाय क्या है? तो वो है जिप्सम एवं चूने का प्रयोग करना। बी ऑप्शन सही होगा। नांगल बांध किस नदी पर निर्मित किया गया है? तो ये सतलज नदी पर नांगल बांध बनाया गया है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। पावड़ी परियोजना किससे संबंधित है? पावड़ी परियोजना जल ग्रहण विकास से संबंधित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। भाखड़ा नहर से सर्वाधिक जल व सिंचाई सुविधा किस जिले को प्राप्त होती है? तो हनुमानगढ़ जिले को। बी ऑप्शन इसका सही होगा। Hydrology and water management institute R I H W M कहाँ स्थापित किया गया है? तो बीकानेर जिले में। बी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan का चेरापूंजी किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। झालावाड़ को Rajasthan का चेरापूंजी कहते हैं। बी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर से निकलने वाली शाखाओं के संबंध में गलत युग्म का चयन करना है। रावतसर शाखा हनुमानगढ़ में है, सूरतगढ़ शाखा गंगानगर में है, पुगल बीकानेर में है और शहीद बीरबल कोटा में नहीं है। ये गलत है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में कुएं नलकूपों से कितनी प्रतिशत सिंचाई होती है? तो अड़सठ पॉइंट चौसठ परसेंट Rajasthan में कुएं व नलकूपों से सिंचाई होती है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना से मरु क्षेत्र को क्या लाभ होता है? तो सिंचाई सुविधा में वृद्धि होती है, पेयजल अन्य कार्य हेतु जल की उपलब्धि और मरु प्रसार का रोक होता है। उपरोक्त सभी इसके जो कथन है वो सही है इंदिरा गांधी नहर परियोजना के लिए। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में क्षेत्रफल के आधार पर सिंचाई के साधनों में दूसरा स्थान किसका है? तो वो है नहरों का। ए ऑप्शन इसका सही होगा। रेवा बांध व कालीखंड बांध किस जिले में है? रेवा बांध व कालीखंड बांध झालावाड़ जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। भीमादेह जलदाय योजना से कौन कौन से जिले लाभान्वित हो रहे हैं? तो इसमें हो रहे हैं अजमेर, पाली और राजसमंद। बी ऑप्शन सही होगा। भीमादेह जलदाय योजना में अजमेर, पाली, राजसमंद जिले लाभान्वित है। माही बजाज सागर परियोजना कहाँ स्थापित है? तो बोरखेड़ा बांसवाड़ा में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल कहाँ से है? इंदिरा गांधी नहर का उद्गम स्थल हरिके बैराज से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। सिद्धमुख परियोजना नोहर परियोजना से Rajasthan के किस जिलों को लाभ पहुंचता है? तो हनुमानगढ़ और चूरू जिले को सिद्धमुख परियोजना नोहर परियोजना से लाभ मिलता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा, चूरू व हनुमानगढ़। राज्य में सर्वाधिक तालाब किस जिले में है? तो भीलवाड़ा जिले में सर्वाधिक तालाब बनाए गए हैं। बिनोता की बावड़ी कहाँ पर है? बिनोता की बावड़ी चित्तौड़गढ़ जिले के बड़ी सादड़ी के पास बिनोता गांव में बिनोता की बावड़ी है। Rajasthan लघु सिंचाई सुधारीकरण परियोजना R A J A M I P किसके सहयोग से संचालित की जा रही है? तो ये जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी के द्वारा संचालित की जा रही है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, असंगत को हमें पहचानना है। योजना दी गई है, जल स्रोत दिए गए हैं। आसपुर, डूंगरपुर, सागवाड़ा, सोम, कमला, अंबा जल स्रोत। उसके बाद में ये सही है, अपनी योजना सेकंड चरण है वो आईजीएनपी के द्वारा ठीक है। बूंदी राजगढ़ परियोजना चंबल ये गलत है। उसके बाद में भीम भीमनी पेयजल परियोजना है वो भीमनी में है, ये सही है। तीन नंबर ऑप्शन गलत है, वो असंगत है, जो सही आंसर होगा। तकली सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? तकली सिंचाई परियोजना का संबंध कोटा जिले से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। राज्य का सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान आईएमटीआई कहाँ स्थित है? तो ये कोटा जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। राज्य की चौथी बड़ी बांध परियोजना का संबंध किससे है? तो परवन बांध परियोजना से है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अंधकार क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो अंधकार क्षेत्र पिचासी प्रतिशत पानी का पुनर्भरण नहीं होने पर उसे अंधकार क्षेत्र बोला जाता है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में जीवन धारा योजना का संबंध किससे है? तो सिंचाई के लिए कुओं का निर्माण करना Rajasthan में सिंचाई धारा योजना का संबंध है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय उद्योग महासंघ व Rajasthan सरकार के संयुक्त प्रयास से वाटर इंस्टीट्यूट की स्थापना कहाँ की गई थी? तो जयपुर के अंतर्गत की गई थी। बी ऑप्शन इसका सही होगा। सिंचाई सुविधा वाले क्षेत्रों में सृजित सिंचाई क्षमता का अनुकूलन उपयोग कर कृषि उत्पादकता उत्पादन में बढ़ोतरी करने के उद्देश्य से कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? तो ये उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर में प्रारंभ किया गया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अजमेर जिले में जालिया ग्राम में खारी नदी पर निर्मित जिले की सबसे बड़ी बांध परियोजना कौन सी है? तो नारायण सागर बांध परियोजना है जिले की सबसे बड़ी परियोजना अजमेर जिले में। सी ऑप्शन इसका सही होगा, नारायण सागर बांध परियोजना। मानसी वाकल परियोजना में राज्य सरकार एयर हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड का पानी हिस्सा क्रमशः कितना है? तो सत्तर प्रतिशत और तीस प्रतिशत है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, देश के फ्लोराइड प्रभावित गांवों में से Rajasthan में कितने प्रतिशत गांव आते हैं? तो चौवालीस प्रतिशत गांव आते हैं। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना में एक जनवरी उन्नीस सौ सत्तासी का दिन महत्वपूर्ण है क्योंकि इसी दिन है वो मुख्य नहर के अंतिम छोर जीरो पॉइंट मोहनगढ़ जैसलमेर तक पानी प्रवाहित किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अक्षय जल वाटर एटीएम का उद्घाटन कहाँ किया गया था? जयपुर जिले के अंतर्गत अक्षय वाटर अक्षय जल वाटर एटीएम का उद्घाटन किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा, जयपुर। मुख्यमंत्री जल स्वावलंबन अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत की गई थी तो 9 दिसंबर 2016 को। ए ऑप्शन इसका सही होगा। चंबल परियोजना से राज्य के किन जिलों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है? चंबल परियोजना से राज्य के कोटा, बूंदी और बारां जिले को सिंचाई सुविधा उपलब्ध हुई है।
डी ऑप्शन सही होगा, उपरोक्त सभी। अगला जो क्वेश्चन है, यमुना जल सिंचाई परियोजना से लाभान्वित होने वाले राज्य के जिलों का सही युग्म कौन सा है? तो चूरू, चूरू और भरतपुर, बी ऑप्शन इसका सही होगा। भद्रावती नदी की चुली दे परियोजना का संबंध किससे है? तो भद्रावती की चुली दे परियोजना का संबंध करौली से है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। परियोजना व नदी सूची को सुमेलित करना है, परियोजना है उससे संबंधित नदी दी गई है। भीम सागर परियोजना है वो है उजाड़ उजाड़। और सावन भादो परियोजना की बात करें तो सावन भादो परियोजना है ईरू। बांकली की बात करें तो बांकली परियोजना है वो है सुकड़ी नदी पर। और गुड्डा परियोजना की बात करें तो मेजा नदी पर। डी ऑप्शन इसका सही होगा। गुड्डा सिंचाई परियोजना किस जिले में है? तो गुड्डा सिंचाई परियोजना बूंदी जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इनमें से कौन सी माध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है? तो वो है जाखम परियोजना। डी ऑप्शन इसका सही होगा, जो मध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है। बाकी सही परियोजना है मेजा परियोजना है, ये पांचना परियोजना है, ये सभी मध्यम सिंचाई परियोजना है। जाखम परियोजना मध्यम सिंचाई परियोजना नहीं है।
इसका पहला क्वेश्चन है, भरतपुर नहर का उद्गम है वो कहाँ से होता है? तो भरतपुर नहर का उद्गम है वो पश्चिमी यमुना नहर से होता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गागरीन सिंचाई परियोजना कौन सी नदी पर निर्मित की गई है? गागरीन सिंचाई परियोजना की बात करें तो ये आहू नदी पर है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सिंचाई परियोजना द्वारा Rajasthan में रावी व्यास के अतिरिक्त जल का उपयोग किया जाता है? तो वह सिद्धमुख नहर परियोजना। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस कार्यक्रम के तहत राज्य में ग्रामीण विद्यालयों में बच्चों को स्वस्थ एवं जीवाणु रहित पेयजल उपलब्ध कराने के लिए विभिन्न प्रकार के आरओ प्लांट लगाए जाने की व्यवस्था है? तो वो कार्यक्रम है जलमणि कार्यक्रम। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, बंजर भूमि की समस्या के समाधान हेतु केंद्र सरकार द्वारा बंजर भूमि विकास निगम है वो उन्नीस सौ पचासी में बनाया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? तो इसमें देखिए चंबल परियोजना Rajasthan उत्तर प्रदेश ये गलत है। नर्मदा परियोजना है वो Rajasthan और उत्तर प्रदेश ये भी गलत है, क्योंकि इनमें जो मध्य प्रदेश है Rajasthan और उत्तर प्रदेश चंबल परियोजना में। माही बजाज सागर परियोजना की बात करें तो इसमें गुजरात भी है लेकिन दो जिलों में नहीं है, ये भी गलत है। डी ऑप्शन है व्यास परियोजना Rajasthan हरियाणा पंजाब, ये सही है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भूपाल सागर व राणा प्रताप सागर बांध कहाँ पर है? भूपाल सागर राणा प्रताप सागर बांध ये चित्तौड़गढ़ जिले में है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य में फसलों में सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र किस फसल का है? सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र की बात करें तो ये गेहूं का सर्वाधिक सिंचित क्षेत्र है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस क्षेत्र में होती है? Rajasthan के अंदर तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई है वो दक्षिणी तथा दक्षिणी पूर्वी क्षेत्र में होती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नर्मदा परियोजना से प्रदेश के किन जिलों को सिंचाई का लाभ मिलता है? नर्मदा परियोजना से प्रदेश के जालोर और बाड़मेर जिले को सिंचाई का लाभ मिलता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, राज्य में उपलब्ध संभावित जल संसाधनों को प्रभावपूर्ण उपयोग विकास के उद्देश्य से Rajasthan राज्य जल विकास निगम की स्थापना है वो कब की गई थी? तो उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, Rajasthan जल क्षेत्र आजीविका सुधार परियोजना के माध्यम से राज्य के 25 जिलों में एक सौ सैंतीस बांधों और उनके नहरों का जीर्णोद्धार करने हेतु जायका के नाम के साथ ऋण अनुबंध किया गया है, तो इकतीस मार्च 2017 को। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, चाकण मध्यम सिंचाई परियोजना किस जिले में इंपॉर्टेंट है? चाकण सिंचाई परियोजना है वो बूंदी जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, गरदड़ा सिंचाई परियोजना बूंदी से संबंधित नदी कौन सी है? तो जो गरदड़ा सिंचाई परियोजना है वो है दोस्तों मंगला डूंगरी और गणेशी नाला नदियां। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, वर्ष 2014 में प्रारंभ प्रथम नदी संपर्क परियोजना कौन सी है? 2014 में प्रारंभ की गई प्रथम नदी संपर्क परियोजना है वो है केन बेतवा नदी संपर्क योजना। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, जयपुर की किस नदी को पुनर्जीवित करने हेतु राज्य सरकार द्वारा प्रोजेक्ट शुरू किया गया था? तो वो है द्रव्यवती प्रोजेक्ट। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, देवास द्वितीय परियोजना का नामकरण किसके नाम पर किया गया था? देवास द्वितीय परियोजना है वो मोहनगढ़ सुखाड़िया। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, उदयपुर शहर को जलापूर्ति करने हेतु अरावली की पहाड़ियों में एक जल सुरंग मानसी वाकल योजना में बनाई गई थी, तो दूसरी जल सुरंग है वो है देवास परियोजना में बनाई गई थी। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, चंबल नदी परियोजना पर स्थित निम्न में से कौन सा बांध Rajasthan में स्थित है? चंबल नदी परियोजना पर स्थित Rajasthan के अंदर बांध है जवाहर सागर बांध और प्रताप राणा प्रताप सागर बांध और कोटा बैराज, ये तीनों बांध है वो Rajasthan में है। अगला जो क्वेश्चन है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित करने वाला एक तरफ परियोजना है दूसरी तरफ संबंधित जिले दिए गए हैं। सोम कम्बा कमला अंबा परियोजना की बात करें तो यह है डूंगरपुर में। सोम कागदर सोम कागदर की बात करें तो उदयपुर उदयपुर में है। और इंदिरा लिफ्ट सिंचाई परियोजना है इसकी बात करें तो यह है सवाईमाधोपुर में, परवन बारह में हो गया। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan की किस नहर परियोजना में विश्व की प्रथम वन सेना का गठन किया गया था? तो Rajasthan के अंतर्गत विश्व की प्रथम जो वन सेना का गठन है वो इंदिरा गांधी नहर परियोजना में किया गया था। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नारायण सागर बांध कहाँ पर स्थित है? तो नारायण सागर बांध की बात करें तो ये अजमेर में है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुमेलित कीजिए, एक तरफ परियोजना है दूसरी तरफ सिंचित संबंधित योजना है। चाकण परियोजना की बात करें तो चाकण परियोजना बूंदी में है, औराई की बात करें तो चित्तौड़गढ़ में, पांचना करौली में है और बेंथली बारह में है। ये परियोजना है वो पहले से सुमेलित करके लिखी गई है। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य की वह प्रथम सिंचाई परियोजना कौन सी है जिसमें केवल फव्वारा सिंचाई पद्धति है उसके द्वारा सिंचाई की की जाती है? तो जो नर्मदा नहर परियोजना है बाड़मेर और जालोर जिले में, उसमें सिर्फ फव्वारा सिंचाई पद्धति अपनाई जाती है, फव्वारों के द्वारा ही सिंचाई की जाती है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भरतपुर व धौलपुर जिले को पेयजल उपलब्ध कराने वाली योजना कौन सी है? भरतपुर धौलपुर दोनों जिलों को पेयजल उपलब्ध कराने वाली योजना है चंबल धौलपुर भरतपुर जल प्रदाय योजना। सी ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, चंबल नदी पर स्थित बांध में से सबसे सस्ता बांध कौन सा बना है जो विश्व के सबसे कम खर्च में बना हुआ बांध माना जाता है? तो वो बांध है राणा प्रताप सागर बांध। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, एक मानचित्र दिया गया है उसमें चार जो अगला क्वेश्चन है, एक मानचित्र दिया गया है उसमें चार सिंचाई परियोजना दर्शाई गई है, कौन सी सिंचाई परियोजना सही नहीं है? तो एक नंबर पर है माही बजाज सागर, ये सही है माही बजाज सागर। उसके बाद में आता है दो नंबर पर आता है चंबल, चंबल का भी ये सही है स्थान। उसके बाद में आता है बीसलपुर, बीसलपुर वाला ये गलत है, बीसलपुर तीन नंबर पर यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर है। चार नंबर सिद्धमुख ये हनुमानगढ़ में हो जाएगा चार नंबर वाला। तो आपको मैप के अंदर भी पता होना चाहिए कौन सा जिला कहाँ पर है और कौन सी परियोजना किस जिले में है। तो इसकी सी है वो गलत है। अगला क्वेश्चन है, बाड़मेर में सुजलम योजना का संचालन कौन कर रहा है? सुजलम परियोजना जो योजना है उसका संचालन रक्षा अनुसंधान प्रयोगशाला जोधपुर बाबा परमाणु अनुसंधान केंद्र कर रहा है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हाइड्रोलॉजी कहाँ पर स्थित है? तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हाइड्रोलॉजी की बात करें तो ये रुड़की में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। उसके बाद में बात करें विलास सिंचाई परियोजना के संबंध में कौन से जिले हैं? तो विलास सिंचाई परियोजना बारह जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी फीडर का प्रवेश राज्य के किस जिले में होता है? तो इंदिरा गांधी फीडर का प्रवेश है वो हनुमानगढ़ जिले में होता है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी है? तो बहुउद्देशीय परियोजना है भाखड़ा नांगल बांध और नांगल वाली और ब्यास चंबल, ये तीनों ही बहुउद्देशीय परियोजना है। उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan की मरुगंगा लाइफ लाइन जीवन रेखा एवं मरुधरा की भाग्य रेखा कौन सी परियोजना है? तो वह है इंदिरा गांधी नहर परियोजना। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बनास की सहायक मोरेल नदी पर निर्मित मोरेल बांध परियोजना से लाभान्वित जिला कौन सा है? तो वह दौसा और सवाई माधोपुर। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सुदूर संवेदन तकनीक का उपयोग जिसके लिए किया जाता है तो वो है वन सर्वेक्षण और प्रबंधन, बंजर भूमि की पहचान करना, भूमि जल और सतही जल का संग्रहण करना। उपरोक्त सभी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिनोल राजसमंद में जल प्रदाय योजना का लोकार्पण है वो कब किया गया था? तो 24 जून 2017 को किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मानचित्र दिए गए हैं, चार जो दी गई है नहर परियोजना, उन्हें इसमें देखना है कि उत्तर कौन सा कहाँ पर सही होगा। ये चार परियोजना इंदिरा गांधी नहर की, हमें उनको दर्शाना है। देखिए एक नंबर पर आ जाएगा। एक नंबर की बात करें तो ये आपको मैप के अंदर दिखाई दे रही है इंदिरा गांधी नहर परियोजना, उसमें जो ये लिफ्ट निकाली गई है ये कौन कौन सी लिफ्ट है। सबसे पहले लिफ्ट की बात करें तो आती है जयनारायण व्यास लिफ्ट नहर, यहाँ पर हो गया जयनारायण व्यास लिफ्ट नहर। उसके बाद में आता है डॉक्टर करणी सिंह लिफ्ट नहर, दो नंबर पर बीकानेर वाली। कंवर सेन की बात करें, कंवर सेन लिफ्ट नहर हो जाएगा तीन नंबर पर। फिर चौधरी कुंभला कुंभाराम वाली ये हो जाएगा चूरू और हनुमानगढ़ राजगढ़ वाली, तो इसका सी ऑप्शन सही होगा।
जो क्रम है वो सी ऑप्शन का सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल ग्रहण विकास परियोजना का Rajasthan के कितने जिलों में क्रियान्वित किया गया है? तो इक्कीस जिलों में क्रियान्वित किया गया है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में वर्षा जल संचयन योजना का शुभारंभ कब किया, कब कहाँ किया गया था? Rajasthan में वर्षा जल संचयन योजना का प्रारंभ सात दिसंबर 2004 को सीकर में किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। मरु विकास कार्यक्रम Rajasthan के कितने विकास खंडों में संचालित है? मरु विकास कार्यक्रम है वो Rajasthan के पिचासी विकास खंडों में संचालित है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, चंबल नदी की दाई मुख्य नहर आरएमसी पर कितनी लिफ्ट योजनाएं बनाई गई हैं? तो आठ लिफ्ट योजना बनाई गई हैं। डी ऑप्शन इसका सही होगा। माही बजाज सागर परियोजना का लोकार्पण कब व किसके द्वारा किया गया था? माही बजाज सागर परियोजना का लोकार्पण इंदिरा गांधी के द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम का उद्देश्य क्या है? कमांड क्षेत्र विकास कार्यक्रम का उद्देश्य सिंचाई क्षमता के सर्जन तथा उपयोग के अंतर को कम करना है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, माही नदी घाटी परियोजना का फैलाव निम्नांकित क्षेत्र में है। तो माही नदी घाटी परियोजना का फैलाव है वो Rajasthan और गुजरात में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, कड़ाना बांध व कागदी पिकअप बांध किस परियोजना से संबंधित है? तो कड़ाना बांध कागदी पिकअप है, ये माही बजाज सागर परियोजना से संबंधित है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, माही परियोजना का नामकरण किस स्वतंत्रता सेनानी के नाम पर किया गया था? तो जमनालाल बजाज के नाम पर किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना मूल नाम Rajasthan नहर की प्रथम लिफ्ट नहर कौन सी है? तो वो है कंवर सेन। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना का शिलान्यास कब व किसके द्वारा किया गया था? तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना उसका शिलान्यास है वो गोविंद वल्लभ पंत के द्वारा उन्नीस सौ अट्ठावन में किया गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, वह जिला जहां इंदिरा गांधी नहर का जल उपलब्ध नहीं हुआ है, तो वह जिला कौन सा है जिसमें इंदिरा गांधी नहर का जल उपलब्ध नहीं हुआ है? तो वह है जालोर जिला। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर की वीर तेजाजी जलोत्थान योजना से किस जिले की सिंचाई पेयजल उपलब्ध होता है? तो वो होता है बीकानेर जिले में। इंदिरा गांधी नहर की वीर तेजा जो लिफ्ट है उसमें बीकानेर जिले के जो सिंचाई और पेयजल उपलब्ध होता है बीकानेर जिले को। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कंवर सेन लिफ्ट नहर प्रणाली से किस जिले की सिंचाई की सुविधा उपलब्ध है? तो कंवर सेन से होती है गंगानगर और बीकानेर जिले की। ए बी दोनों हो जाएगा, डी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन है, चूरू झुंझुनू जिले को पेयजल उपलब्ध कराने वाली आपनी योजना को जल आईजीएनपी की कौन सी लिफ्ट नहर से उपलब्ध होता है? तो आपनी योजना में कुंभा चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर है, उसके द्वारा अपनी योजना परियोजना में पानी आता है और चूरू और झुंझुनू जिले के अंदर पेयजल है वो उपलब्ध कराया जाता है चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर के द्वारा। ए ऑप्शन सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना का पर्यावरणीय दृष्टि से दूरगामी परिणाम होगा तो वो है क्षेत्र की परिस्थिति में परिवर्तन। डी ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, कुएं एवं नलकूपों से सिंचाई करने की दृष्टि से सबसे प्रमुख जिला कौन सा है? तो कुएं एवं नलकूपों से सिंचाई करने की दृष्टि से सबसे प्रमुख जिला जयपुर है। ए ऑप्शन इसका सर सही होगा। कुएं एवं नलकूपों से सर्वाधिक सिंचाई जयपुर जिले में होती है। उसके बाद में बात करें निम्न में से कौन सी चित्तौड़गढ़ जिले की सिंचाई परियोजना है? तो वह है गंभीरी नदी सिंचाई परियोजना। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, घी डुले तो कुछ नहीं जासी, पानी डुले तो मारो जी बढ़ जासी, उक्त दोहा Rajasthan के लोगों की किस प्रकृति की ओर इंगित करता है? तो ये जल संचयन संरक्षण की प्रकृति की ओर इंगित करता है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना किस जिले में है? सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना डूंगरपुर जिले में है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। गंग नहर पंजाब में बहने के बाद कहाँ से Rajasthan में प्रवेश करती है? तो गंग नहर Rajasthan में बहने के बाद में खक्कन गंगानगर में प्रवेश करती है। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, लियासी परियोजना किस जिले में निर्मित की गई है? तो लियासी परियोजना की बात करें तो लियासी परियोजना है वो बारह जिले में है। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, राजीव गांधी सिद्धमुख परियोजना हेतु जल किस बांध से प्राप्त होता है? तो राजीव गांधी सिद्धमुख परियोजना पानी है वो भाखड़ा नांगल बांध से होता है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। सही बांध परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो सही बांध परियोजना है वो उदयपुर जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। जालीपुरा जलोत्थान सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? जालीपुरा जलोत्थान सिंचाई परियोजना का संबंध कोटा जिले से है। सी ऑप्शन इसका सही होगा।
इंजीनियरिंग दिवस है वो कब मनाया जाता है? इंजीनियरिंग दिवस है वो दोस्तों पंद्रह सितंबर को मनाया जाता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल अकादमी कहाँ पर स्थित है? जल अकादमी की बात करें तो राष्ट्रीय जल अकादमी है वो पुणे के अंदर है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, जल संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो जल संरक्षण दिवस की बात करें तो चौदह जून को जल संरक्षण दिवस मनाया जाता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। नर्मदा नहर का जल Rajasthan में किस तिथि को प्रवेश कराया गया था? तो Rajasthan के अंदर नर्मदा नहर का जल है वो 27 मार्च 2008 को प्रवेश कराया गया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना, पूर्व नाम Rajasthan नहर परियोजना से बाड़मेर जिले में जल किस नहर द्वारा आता है? तो गडरा रोड शाखा के द्वारा आता है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, कोटा जिले की हरिश्चंद्र सागर बांध परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो हरिश्चंद्र सागर बांध परियोजना की बात करें तो ये काली सिंध नदी पर है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, जवाई बांध की जल आपूर्ति के लिए कौन सी परियोजना बनाई गई है? जवाई बांध की जल आपूर्ति के लिए सही परियोजना बनाई गई है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बत्तीसी नाला सिंचाई परियोजना किस जिले से संबंधित है? तो बत्तीसी नाला सिंचाई परियोजना की बात करें तो ये सिरोही जिले में स्थित है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में वर्तमान में सबसे लंबी जल सुरंग, जल परिवहन सुरंग कौन सी है? तो उसके मानसी वाकल सुरंग है, वो Rajasthan की वर्तमान में सबसे लंबी जल परिवहन सुरंग है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी बनास सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? पश्चिमी बनास सिंचाई परियोजना की बात करें तो ये सिरोही जिले से संबंधित है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। जर्मनी सरकार की आर्थिक सहायता से झुंझुनू चूरू हनुमानगढ़ जिले में जारी पेयजल परियोजना कौन सी है? तो वो है आपनी परियोजना जो जर्मनी की सहायता से शुरू की गई थी। ए ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। सूची फर्स्ट में सिंचाई परियोजना और सूची सेकंड में जिले दिए गए हैं, हमें उनका मिलान करना है। देखिए गागरीन जो सिंचाई परियोजना है वो झालावाड़ में है। उसके बाद में भी बात करें तकली की, तो तकली जो सिंचाई परियोजना है वो कोटा में है। लहासी की बात करें तो लहासी बारह में और चाकण बूंदी में। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सेठानी जी का जोड़ा है वो कहाँ पर है? तो सेठानी जी की जोड़ा है वो चूरू जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, ओराई बांध परियोजना का संबंध किस जिले से है? तो ओराई बांध परियोजना है वो चित्तौड़गढ़ जिले में है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखिए इंदिरा लिफ्ट इंदिरा लिफ्ट परियोजना है वो सवाई माधोपुर में है, जाखम परियोजना प्रतापगढ़ में है, भीम सागर परियोजना बारह में यह नहीं है। उसके बाद में सावण जो भादो है वो कोटा जिले में है। तो सी ऑप्शन इसका सही सुमेलित नहीं है, करेक्ट आंसर सी होगा। अगला जो क्वेश्चन है, वर्तमान में Rajasthan में जल की कौन सी समस्या विकराल रूप धारण कर जा, करती जा रही है? तो वो है अंध और दूसरे क्षेत्रों की बढ़ती संख्या, जो वर्तमान में Rajasthan की जल की एक समस्या बनती जा रही है, अंध और धूसर क्षेत्रों की बढ़ती संख्या। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न सिंचाई परियोजनाओं में असुमेलित को इंगित करना है हमें। वागन चित्तौड़गढ़ में है, नंद समंद बाड़मेर में नहीं है, यह नंद समंद बाड़मेर में नहीं है। भीमसागर झालावाड़ में है, काली शिला वो करौली में। बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न निम्न में से कौन सी सिंचाई परियोजना बूंदी जिले में नहीं है? तो बूंदी जिले में कौन सी नहीं है? चिरमिरी। डी ऑप्शन इसका सही होगा। गुड्डा है, चाकण है, पाईवालापुरा है, ये बूंदी में है, लेकिन चिरमिरी है वो नहीं है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बांकली बांध कहाँ पर स्थित है? तो बांकली बांध है वो सुकड़ी तथा कुलवाना नदियों के संगम पर स्थित है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, आईजीएनपी की गुरु जम्बेश्वर लिफ्ट नहर से निम्न में से किस जिले को जल उपलब्ध नहीं होगा? तो इसका सही आंसर है नागौर। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan नहर का नाम इंदिरा गांधी नहर कब रखा गया था? Rajasthan नहर का नाम है वो इंदिरा गांधी नहर नवंबर उन्नीस सौ चौरासी में रखा गया था। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, नागलिया पिकअप वियर कहाँ पर स्थित है? तो नागलिया पिकअप वियर है वो प्रतापगढ़ जिले में जाखम बांध से तेरह किमी नीचे जाखम नदी पर है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी मुख्य नहर किन जिलों के वर्ग से होकर के गुजरती है? तो इंदिरा गांधी मुख्य नहर है वो श्री गंगानगर, बीकानेर और हनुमानगढ़ जिले से होकर के गुजरती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बघेरी का नाका बांध कहाँ पर निर्मित है? तो बघेरी का नाका बांध है वो दोस्तों खमनोर में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, गुलंडी सिंचाई परियोजना कहाँ पर स्थित है? गुलंडी सिंचाई परियोजना की बात करें तो ये झालावाड़ जिले में है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, सिंचाई प्रबंधन एवं प्रशिक्षण संस्थान की स्थापना किसके सहयोग से की गई थी? तो ये अमेरिका के सहयोग से की गई थी। डी ऑप्शन इसका सही होगा।
सम स्वजल धारा योजना में केंद्र व सरकार व राज्य सरकार का वित्तीय योगदान कितना है? तो स्वजल धारा योजना है, इसमें केंद्र और राज्य का हिस्सा है वो है नब्बे और दस, नब्बे अनुपात दस के अनुपात में है। बी ऑप्शन का सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को मिलान करना है। सूची फर्स्ट में मध्यम सिंचाई प्रोजेक्ट है और सूची सेकंड में जिले दिए गए हैं, हमें उनका मिलान करना है। तो देखिए गागरीन झालावाड़ में हो जाएगा, गागरीन है वो झालावाड़ जिले के अंदर है सिंचाई परियोजना। पिपलाद की बात करें तो पिपलाद हो जाएगा बारह जिले में और गरदड़ा बूंदी में हो जाएगा, तकली कोटा में हो जाएगा। तो ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, जोहड़ वाले बाबा के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो जोहड़ वाले बाबा के नाम से राजेंद्र सिंह जी है वो प्रसिद्ध है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट सूची सेकंड को मिलान करना है। सूची फर्स्ट में परियोजना और सूची सेकंड में जिले दिए गए हैं। हिंडलोत हिंडलोत परियोजना की बात करें तो ये हो जाएगी बारह जिले में, पीपलाद लिफ्ट सवाईमाधोपुर में और चिकलियावास बांध है वो राजसमंद में, रेणी अलवर में है। तो इसका जो मिलान है वो पहले से सही है, ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, Rajasthan बंजर भूमि विकास बोर्ड का नाम परिवर्तित कर क्या कर दिया गया है? तो Rajasthan बंजर भूमि विकास बोर्ड है, इसका नाम बंजर भूमि व चारागाह विकास बोर्ड किया गया है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan जल संसाधन नियामक प्राधिकरण अधिनियम कब लागू किया गया था? तो सत्ताईस सॉरी पच्चीस सितंबर 2013 को लागू किया गया था Rajasthan जल संसाधन नियामक प्राधिकरण अधिनियम 25 सितंबर 2013 को। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है असंगत है, उन्हें हमें बताना है युग्म कौन सा असंगत है। एक तरफ कार्यक्रम है, दूसरी तरफ प्रारंभ की तिथि दी गई है। एक नंबर है इंदिरा गांधी नहर क्षेत्र विकास उन्नीस सौ चौहत्तर में प्रारंभ किया गया था, सही है। माही परियोजना क्षेत्र कार्यक्रम है यह उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में हुआ था, यह भी सही है। अमर सिंह जसाना है वो नौवीं योजना है, तो ये भी सही है। डी है गग नहर सिंचाई परियोजना 2009 में, ये गलत है। डी ऑप्शन इसका असंगत है, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्षा जल संचय योजना का सही उद्देश्य क्या है? जल संग्रहण ढांचों में बहकर आने वाली उपजाऊ मिट्टी को रोककर मृदा संरक्षण करना, कुओं नलकूपों की सिंचाई क्षमता में वृद्धि करना, ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार का सर्जन, वर्षा के व्यर्थ बहकर जाने वाले पानी को रोककर उसका संग्रहण करना, भूजल का पुनर्भरण करना। तो इसका सही उद्देश्य है वो ये सभी कथन है, ए बी सी और डी और ई। तो इसका डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा सभी। अगला जो क्वेश्चन है, रावी व्यास नदी जल विवाद को हल करने के लिए अंतर्राज्यीय जल विवाद नियम उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत 26 जनवरी उन्नीस सौ छियासी को भारत सरकार ने किस आयोग की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर है ईराड़ी आयोग ने। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर मंडल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इंदिरा गांधी नहर मंडल मुख्यालय का बात करें तो जयपुर जिले में है, डी ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर Rajasthan में कहाँ प्रवेश करती है? तो इंदिरा गांधी Rajasthan के अंदर जो नहर है वो खरखेड़ा गांव, टिब्बी, हनुमानगढ़ में प्रवेश करती है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बांसवाड़ा पेयजल परियोजना का जल स्रोत कौन सा है? बांसवाड़ा पेयजल परियोजना का जल स्रोत है वो है सुरवानिया बांध। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, ढूंढाड़ क्षेत्र की अधिकांशतः बावड़ियों के निर्माता कौन थे? ढूंढाड़ क्षेत्र की अधिकांशतः बावड़ियों के निर्माता है वो है बणजारे। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, कड़ाना बांध का संबंध किस नदी से है? तो कड़ाना बांध माही नदी से संबंधित है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan को रावी व्यास नदियों के जल में से अपने हिस्से का सर्वाधिक जल किस बांध से प्राप्त होता है? तो पोंग बांध से। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो देखिए, आलनिया बांध कोटा में है, कुंडली बांध राजसमंद में, अड़वान बांध बूंदी में नहीं है और गंभीरी बांध चित्तौड़गढ़ में। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, गलत युग्म का हमें पहचानना है। अटरू अटरू खेड़लीगंज परियोजना है वो बारह में है, रेणी बांध राजसमंद में और चिकलियावास बांध है वो राजसमंद में और भीम सागर चित्तौड़गढ़ में नहीं है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, हथिया देह हिंडलोत अंधेरी सिंचाई परियोजना किस जिले में है? तो ये बारह जिले में स्थित है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, मुंडो मुंडोती सिंचाई परियोजना का संबंध किस जिले से है? मुंडोती सिंचाई परियोजना की बात करें तो ये अजमेर जिले से संबंधित है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में सेक्टर रिफॉर्म परियोजना किन जिलों में प्रारंभ की गई थी? सेक्टर रिफॉर्म परियोजना है ये अलवर, जयपुर, सीकर, राजसमंद में प्रारंभ की गई थी। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी नहर से निकलने वाली शाखाओं के संबंध में गलत युग्म का हमें चयन करना है। तो देखिए, बिरसलपुर बीकानेर, दातौर बीकानेर, अनूपगढ़ गंगानगर और रावतसर शाखा है वो गंगानगर में नहीं है, ये हनुमानगढ़ में है। डी ऑप्शन इसका गलत है। अगला जो क्वेश्चन है, माही बजाज परियोजना का सर्वाधिक लाभ राज्य के किस जिले को मिलता है? तो माही बजाज जो नगर परियोजना है वो बांसवाड़ा जिले को सर्वाधिक लाभ मिलता है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बीकानेर शहर को जलापूर्ति करने वाली लिफ्ट नहर कौन सी है? तो वो है कंवर सेन लिफ्ट नहर। ए ऑप्शन इसका सही होगा। Rajasthan में कुओं द्वारा सर्वाधिक सिंचाई किस क्षेत्र में होती है? तो कुओं द्वारा सर्वाधिक सिंचाई पूर्वी जिलों में होती है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। चंबल सिंचाई क्षेत्र में सेम समस्या को दूर करने हेतु Rajasthan कृषि ड्रेनेज अनुसंधान परियोजना किस देश के सहयोग से चलाई जा रही है? तो ये कनाडा के सहयोग से चलाई जा रही है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, गंग नहर का उद्घाटन किसने किया था? गंग नहर का उद्घाटन लॉर्ड इरविन ने किया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। भरतपुर की लाइफलाइन किसे कहते हैं? तो भरतपुर की लाइफलाइन है वो है बी ऑप्शन मोती झील बांध। बी ऑप्शन सही होगा। मोती झील बांध को भरतपुर की लाइफलाइन कहते हैं। राज्य में पहली बार किस ऊर्जा पर आधारित नलकूपों की स्थापना स्थापना की गई थी? तो सौर ऊर्जा। बी ऑप्शन इसका सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, सिद्धमुख रतनपुर सिद्धमुख रतनपुरा वितरिका का निर्माण किसके सहयोग से किया गया था? तो ये नाबार्ड के सहयोग से किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में सर्वाधिक बांध किस नदी पर बने हैं? तो सर्वाधिक बांध Rajasthan के अंदर चंबल नदी पर बने हैं। बी ऑप्शन इसका सही होगा। छापी सिंचाई परियोजना किस जिले की सिंचाई परियोजना है? तो छापी सिंचाई परियोजना झालावाड़ जिले की है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। कौन सा युगम असुमेलित है वो हमें पहचाना है। सिंचाई परियोजना और जिला का हमें मिलान करना है। अंधेरी यारा में, राजगढ़ पिड़ावा अलवर में, और ये गलत है। राजगढ़ पिड़ावा अलवर वाला ये गलत है। हथियादेह है किशनगंज बारह में ये सही है। खारी बांध परियोजना भीलवाड़ा में है। तो दो नंबर बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन, नर्मदा जल में Rajasthan का हिस्सा कितना निर्माण किया गया है? तो Rajasthan के निर्धारित किया गया है। तो Rajasthan के अंदर नर्मदा नदी से जो जल आता है उसमें 0.50 MAF है, वो हिस्सा Rajasthan का है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, भारत का सर्वाधिक फ्लोराइड प्रभावित राज्य कौन सा है? तो फ्लोराइड प्रभावित राज्य है वो है Rajasthan. ए ऑप्शन इसका सही होगा। गंग नहर का प्रारंभ कहाँ पर हुआ था? गंग नहर का प्रारंभ है वो कब हुआ था? तो गंग नहर है वो उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू की गई थी। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, बंजर भूमि के विकास हेतु वेस्ट लैंड डेवलपमेंट बोर्ड का गठन कब किया गया था? तो सात अगस्त 2009 को किया गया था। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, होकला एक वर्ष से एक वर्ष से निकाली गई गुड़गांव नहर अप यमुना लिंक परियोजना से राज्य के किस जिले में सिंचाई हेतु जल उपलब्ध होता है? तो भरतपुर जिले को। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला जो क्वेश्चन है, बाड़मेर लिफ्ट परियोजना का शुभारंभ कब किया गया था? तो बाड़मेर लिफ्ट परियोजना उसका शुभारंभ तीस अगस्त 2012 को किया गया था। बी ऑप्शन इसका सही होगा। हरे हमीरा बांध के निर्माण से संबंधित स्थान कौन सा है? तो हमीरा बांध के निर्माण से बात करें तो छोटी सादड़ी है। ए ऑप्शन इसका सही होगा। इंदिरा गांधी नहर परियोजना से कितने जिलों को पेयजल उपलब्ध कराया जाता है? तो इंदिरा गांधी नहर परियोजना से दस जिलों को पेयजल है वो उपलब्ध कराया जाता है। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जिला माही हाई लेवल केनाल शुद्ध पेयजल प्रोजेक्ट से प्रत्यक्ष रूप से संबंधित नहीं है? तो वह है डूंगरपुर। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, नीचे दी गई सिंचाई परियोजना एवं उनसे संबंधित जिलों का कौन सा युगम सही नहीं है? तो काली सिंध परियोजना उदयपुर में ये गलत है, जाखम परियोजना प्रतापगढ़ में है, जवाई परियोजना पाली में और कोठारी परियोजना भीलवाड़ा में, ये तीनों सही है। ए ऑप्शन इसका गलत है। अगला क्वेश्चन है, Rajasthan में प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना कब से क्रियान्वित की गई थी? तो Rajasthan के अंदर है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है वो 2015-16 से क्रियान्वित की गई थी। ये ऑप्शन इसका सही होगा। निम्न में से Rajasthan के किस जिले में अन्नास बांध परियोजना संबंधित है? तो अन्नास बांध परियोजना वो बांसवाड़ा जिले में है। बी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलान करना है। एक तरफ मुख्य सिंचाई परियोजना है, दूसरी तरफ सिंचाई सुविधाओं से लाभान्वित होने वाले जिले हैं। सिद्धमुख परियोजना है उससे हनुमानगढ़ चूरू का क्षेत्र है वो लाभान्वित है। उसके बाद में नर्मदा परियोजना की बात करें तो नर्मदा के लिए जालोर और बाड़मेर दो जिले हैं।
जवाई परियोजना की बात करें तो जवाई परियोजना है वो है दोस्तों जालोर, पाली और जोधपुर में। जाखम परियोजना उदयपुर और प्रतापगढ़ में। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है, मरुभूमि विकास कार्यक्रम के प्रारंभ करने का प्रमुख उद्देश्य क्या था? तो मरुभूमि विकास कार्यक्रम प्रारंभ करने का मुख्य उद्देश्य है वो है मरुस्थलीकरण की प्रक्रिया पर नियंत्रण करना। डी ऑप्शन इसका सही होगा। दोस्तों क्वेश्चन आपको कैसे लगे कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो सब्सक्राइब भी जरूर करें।